हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार अगस्त का महीना बीत गया है, पर उत्तर प्रदेश समेत देश के कई राज्यों में अभी भी मानसून की रफ्तार अपने चरम पर है। इस बार अगस्त में लोगों को जमकर भिगोया है। वहीं इस समय यूपी में मौसम में कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है। प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश के बाद भी उमस और गर्मी से लोगों को परेशान हो रहे हैं। वहीं हालांकि यूपी में उमस भरी गर्मी से लोगों को इस हफ्ते राहत मिलने वाली है। वहीं उत्तर प्रदेश में मानसून का सिलसिला एक हफ्ते से ऐसा ही बने रहने की संभावना है। यूपी के कई इलाकों में भारी बारिश होने के आसार बने हुए हैं। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिन यानी 48 घंटे में यूपी के लोगों को उमस भरी गर्मी देखने को मिल सकती है। वहीं कल और परसों यूपी के अलग अलग स्थानों पर गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। कल और परसों हल्की बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है और पश्चिमी यूपी के अनेक स्थानों पर वर्षा और गरज चमक के साथ छींटे पड़ेंगे। वहीं कल एक बार फिर से हल्की से मध्यम बारिश का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है और आसमान में काले बादल छाए रहने की भी संभावना मौसम विभाग ने जताई है। तो आज किन किन जिलों के अंदर बारिश होगी, कल कहाँ कहाँ बारिश हुई है और आने वाले दिनों में किन किन जिलों के अंदर भारी बारिश देखने को मिलेगी, तो इन सब की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी है इसको दबाकर इस ऑल पे जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट में जाना और या आप अपने जिले और अपने गाँव का नाम जरूर से लिख देना, ताकि आपके गाँव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी, मौसम संबंधी कुछ भी जानकारी हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुंचा पाऊँ। तो बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। यूपी में मानसून कमजोर हो रहा है, नदियां में उफान की रफ्तार भी घट गई है। वहीं कल 20 जिलों में सिर्फ एक मिलीलीटर बारिश हुई है। जालौन में सबसे ज्यादा 9.9 एमएम बारिश हुई है और बारिश कम होते ही यूपी में फिर से तपने लगी है। वहीं दिन का पारा 2 डिग्री सेल्सियस और रात में 4.5 डिग्री सेल्सियस पारा ऊपर चढ़ गया है। वहीं कल अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस गाजीपुर में सबसे ज्यादा गर्म रहा और यहाँ का रात का तापमान भी 30 डिग्री सेल्सियस के करीब आ गया है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक आज किसी भी जिले में बारिश का कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। वहीं आज पूरे यूपी ग्रीन जोन में है। हालांकि यूपी में अगले तीन चार दिन तक हल्की फुल्की बरसात होती रहेगी। वैसे तो यूपी में बारिश का सिलसिला अगस्त में भी जारी रहा, लेकिन सितंबर में भी इसका दायरा बढ़ जाएगा। माना यह जा रहा है कि जिन इलाकों में मानसून बेरुखी देखने को मिली है वहां भी सितंबर के मौसम में मेहरबान रहेगा, यानी लोगों को होने वाली उमस और गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो सितंबर महीने की शुरुआत से ही बारिश होगी। वहीं आज पश्चिमी और पूर्वी जगहों में यहाँ पर कुछ जगहों पर बादल गरजने के साथ बारिश होने की संभावना, हालांकि इस दौरान भारी बारिश होने की संभावना कम है। वहीं आज जिन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें गौतम बुद्ध नगर, अम्बेडकर नगर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, हाथरस, बुलंदखंड, बुलंदशहर, कौशाम्बी, चित्रकूट, बलिया, प्रतापगढ़, इलाहाबाद और जौनपुर समेत कई जिलों में आज बारिश हो सकती है, जिसकी वजह से लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है। वहीं आईएमडी के मुताबिक पिछले 24 घंटों के यूपी में 20 जिलों में कुल 1 एमएम ही बारिश हुई है, जबकि नॉर्मल 5 एमएम बारिश होनी चाहिए थी। 80 परसेंट बारिश कम हुई है और सबसे ज़्यादा बरसात जालौन में 9.9 एमएम हुई है, हमीरपुर में 8.8 एमएम, इसके अलावा हरदोई में 7.7 एमएम, कन्नौज में 7 एमएम, प्रतापगढ़ में 4.6 एमएम, आगरा में 2.9 एमएम, औरैया में 4.1 एमएम, एटा में 1 एमएम और इटावा में यहाँ पर 5 एमएम और हाथरस में 4.3 एमएम, झांसी में 3.7 एमएम, कासगंज में 2 एमएम, महोबा में 2.6 एमएम, मेरठ में 2.2 एमएम, अमेठी में 0.9 एमएम, बाराबंकी में 1.3 एमएम, फर्रुखाबाद में 1.1 एमएम, मैनपुरी में 0.5 एमएम, उन्नाव में 0.3 एमएम और कानपुर देहात में 0.3 एमएम बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई है। वहीं वाराणसी में सात दिन बाद पहली बार गंगा का जल स्तर घटना शुरू हुआ है। 24 घंटों में 6 सेंटीमीटर नीचे आया है। जल स्तर अड़सठ पॉइंट चौबीस मीटर है और गंगा पचपन घाट जलमग्न है। अस्सी घाट की गंगा के आरती सीढ़ियों पर हो रही है। केंद्रीय जल आयोग के अनुसार आज अब आज से गंगा का जल स्तर स्तर हो गया है। वहीं दूसरी ओर कन्नौज और कानपुर में गंगा का जल स्तर तेजी से नीचे आ रहा है। बलिया में भी अभी भी खतरा, गंगा खतरे के निशान से करीब पिचासी सेंटीमीटर ऊपर है। वहीं बलिया में गांवों में पानी अभी भी बाहर नहीं निकल रहा है। वहीं पांच जिले में आपको बता देता हूँ जिसमें वार्निंग लेवल पर गंगा नदी बढ़ रही है, जिसमें कन्नौज, कानपुर, बलिया, प्रयागराज और वाराणसी जिले हैं। वहीं बीएचयू के मौसम वैज्ञानिक प्रोफेसर मनोज कुमार श्रीवास्तव ने बताया, ऐसा नहीं है कि दो दिन में मानसून कमजोर पड़ गया है तो अब आगे नहीं होगा, लेकिन कंडीशन फिर से तैयार है। लो प्रेशर और मानसून की ट्रफ लाइन आते ही फिर से झमाझम बारिश हो सकती है और सितंबर भर मानसून रहेगा। ऐसे में बारिश होने की उम्मीद बरकरार है। वाराणसी के गंगा घाट किनारे मंदिर अभी भी डूबे हैं। इस तरह जान जोखिम में डालकर लोग छलांग लगा रहे हैं। वाराणसी में तीन दिन से तेज धूप निकल रही है, इस वजह से गर्मी बढ़ गई है। वहीं सबसे ज़्यादा बारिश वाले जिले की बात करें तो जालौन में 9.9 एमएम बारिश हुई है, मेरठ में 9 एमएम, हमीरपुर में 8.8 एमएम, हरदोई में 7.7 एमएम, और प्रतापगढ़ में यहाँ पर चार पॉइंट छः एम एम बारिश दर्ज की गई है। वहीं यूपी के टॉप पाँच गर्म ज़िले की बात करें तो बहराइच में सैंतीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस, आजमगढ़ में सैंतीस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस और गाजीपुर में सैंतीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस, गोरखपुर में सैंतीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस और कुशीनगर में सैंतीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है। वहीं मौसम विभाग की माने तो यूपी के कई जिलों में, राजधानी लखनऊ सहित कई जिलों में मौसम बन रहा है, लेकिन बारिश नहीं हो रही है। ऐसे में लोगों को उमस से परेशानी हो रही है। गोरखपुर, वाराणसी, बरेली, अमेठी, मेरठ, अलीगढ़ सहित दर्जनों जिलों में हल्के बादल के साथ बारिश होने की आज संभावना है। आपको बता दें कि यूपी में बारिश के चलते मौसम सुहाना बना हुआ है। हालाँकि लोगों को उमस परेशानी का सबक बन रही है। आगरा शहर में भी कल उमस ने लोगों को पसीने छुड़ा दिए और सुबह से शाम तक सूरज व बादलों के बीच लुका छुपी चलती रही है। कभी सूरज ने आँखें दिखाई तो कभी बादल छाए। इससे शहरवासियों को पसीना बहता रहा है और शाम करीब चार बजकर पंद्रह मिनट पर करीब शहर में हल्की बूंदाबांदी हुई है। अधिकतम तापमान चौंतीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है और न्यूनतम तापमान छब्बीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहा है। सामान्य तापमान से अधिक तापमान एक डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान एक पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस अधिक रहा है। वहीं लखनऊ में आज सुबह से ही मौसम साफ है, तेज धूप धूप निकली हुई है। मौसम विभाग का अनुमान है कि आज दिन में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान बूंदाबांदी भी हो सकती है और दिन का अधिकतम तापमान छत्तीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। वहीं कल अधिकतम तापमान पैंतीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है और ये सामान्य से दो पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस अधिक रहा है और न्यूनतम तापमान छब्बीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस रहा है और ये सामान्य से एक पॉइंट पाँच डिग्री अधिक रहा है। दिन में उमस भरी गर्मी का दौर बन रहा है और सुबह आठ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक दस पॉइंट तीन एम एम बारिश दर्ज की गई है। वहीं मौसम विभाग ने चार सितंबर को अच्छी बारिश की संभावना जताई है और इससे पहले लखनऊ में हल्की बारिश की संभावना लगातार बनी रहेगी। वहीं इस दौरान बादल छाए रहने के साथ तेज धूप निकलती रहेगी, तापमान भी सामान्य से अधिक दर्ज किया जाएगा। वहीं एक जून से लेकर अभी तक पाँच सौ पच्चीस पॉइंट छः एम एम बरसात हुई। इस दौरान सामान्य बारिश का औसत पाँच सौ उन्नीस पॉइंट तीन एम एम है। मानसून अभी भी एक फीसदी अधिक बारिश हुई है और मौसम वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह ने बताया कि सितंबर महीने में प्रदेश में अधिकतर जिलों में अच्छी बारिश होगी।